Hello friends, welcome back to another video of Rank Math series. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Rank Math की Redirection सेटिंग के बारे में, किस तरह से आप एक यूआरएल को दूसरे यूआरएल पे Redirect कर सकते हैं और Redirection कौन-कौन से टाइप की होती है। तो चलिए शुरू करते हैं। Rank Math की Redirection सेटिंग पे जाने के लिए आप सबसे पहले Rank Math पे चले जाएं और रीडायरेक्शंस पे क्लिक करें। ये जो सेटिंग है वो योस्ट SEO plugin में नहीं है। जब आप योस्ट SEO plugin use करेंगे तो वहाँ पर आपको एक अलग प्लगइन यूज़ करना पड़ेगा Redirection के लिए, लेकिन Rank Math के अंदर ये फैसिलिटी इनबिल्ट है, तो यहाँ पर आपको एक एक्स्ट्रा प्लगइन यूज़ नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए देख लेते हैं Redirection काम कैसे करता है। जब आप ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे तो ये पूरी Redirection की settings आ जाएंगी। यहाँ पर आपको सोर्स यूआरएल एंटर करना है और यहाँ पर आपको डेस्टिनेशन यूआरएल एंटर करना है। सोर्स यूआरएल के अंदर काफ़ी सारे ऑप्शंस हैं जिनको हम वन बाय वन देखते हैं ताकि आप गलती ना करें। सोर्स यूआरएल के अंदर देखिए सबसे पहले है exact, then contain, start with, end with और रेजेक्स। ये पूरी settings मैं आपको बताता हूँ कि ये काम कैसे करती हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं एग्जैक्ट के बारे में। जैसा कि वहाँ पर लिखा हुआ है एग्जैक्ट, उसका क्या मतलब है। ये 404 पेज है मान लीजिए आपका, जिसके अंदर अगर हम इस पेज को ओपन करेंगे तो ये 404 एरर देगा, वो अभी हम देखते हैं, ठीक है। तो अभी एग्जैक्ट मैच में यानी सोर्स यूआरएल में आपको क्या एंटर करना है, this is test post to. अगर आप चाहते हैं कि Redirection एग्जैक्टली वही हो जो आपका 404 पेज है, इसके अलावा कोई और पेज ना हो, तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, एग्जैक्ट यूआरएल एंटर करना पड़ेगा। तो अब हम देख लेते हैं ये काम कैसे करता है। सबसे पहले हम उस यूआरएल को यहाँ पर ओपन कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैंने इसको इनकॉग्निटो में ओपन किया है क्योंकि वो पेज वहाँ पर सेव हो गया है। तो अब हमें इस यूआरएल को Redirect करना है, ठीक है। तो ये हमारा यूआरएल हो गया। अब हम क्या करने वाले हैं, Redirection में जाएंगे और सोर्स यूआरएल के अंदर क्या एंटर करेंगे, only this, this is test post to, यानी कि सिर्फ ये वाला जो यूआरएल का पार्ट है इसको एंटर करेंगे। जब आप इसको एंटर करेंगे और यहाँ पर क्या सेलेक्ट करेंगे, एग्जैक्ट सेलेक्ट करेंगे। और डेस्टिनेशन के अंदर मैं क्या करता हूँ, मैं इसको होम पेज पे Redirect करता हूँ। आपको ये ध्यान रखना है कि डेस्टिनेशन यूआरएल में आप पूरा यूआरएल एंटर करेंगे, जबकि सोर्स यूआरएल के अंदर आप यूआरएल का ये वाला हिस्सा एंटर कर सकते हैं। तो अब हमने ये सेटिंग कर दी है, बाकी की सेटिंग हम बाद में देखते हैं। तो अब हम क्या करते हैं, एक बार इसको ऐड Redirection कर देते हैं। अब हमने Redirection कर दिया है। अब हम इस पेज को एक बार रिफ्रेश करके देखते हैं। देखिए ये पेज कहाँ चला गया, होम पेज पे Redirect हो चुका है। तो I hope आपको ये सेटिंग समझ में आ गई होगी। अब हम नेक्स्ट जो इसका टाइप है Redirection का उस पर चलते हैं, जो कि क्या है, कंटेन्स। मैं उसी यूआरएल को ले रहा हूँ, this is test post two. अब यहाँ पर इस यूआरएल के अंदर टेस्ट नाम का एक वर्ड आया हुआ है, ठीक है। और अगर हमें कंटेन्स वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करना है तो हमें टेस्ट कोई भी हम यूज़ कर सकते हैं, दिस इज़ टेस्ट पोस्ट या टू में से कोई भी वर्ड यूज़ कर सकते हैं। तो मैं अभी टेस्ट जो यूज़ करने वाला हूँ, तो आप यहाँ पर देखेंगे मैंने यहाँ पर क्या लिखा, टेस्ट। उससे पहले हम जो पहले से रीडायरेक्शन किया हुआ है उसको रिमूव कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हम उसी यूआरएल को टेस्ट करने वाले हैं। तो मैंने इसको क्या कर दिया, डिलीट कर दिया। यहाँ पर आप देखेंगे ये वही ओपन हो रहा है। हम रीडायरेक्शन में फिर से Redirect करने वाले हैं और यहाँ पर हम टेस्ट वर्ड यूज़ करने वाले हैं और यहाँ पर हम क्या डालेंगे, क्या सेलेक्ट करेंगे, कंटेन्स। तो उसका फ़ायदा क्या है, देखो कंटेन्स का, जितने भी यूआरएल हों आपके पास, अगर उनमें कहीं ना कहीं टेस्ट आ रहा है और आपने उन यूआरएल को रिमूव कर दिया है तो क्या होगा, वो Redirect होगा। अगर रिमूव नहीं भी किया है तो भी Redirect हो जाएगा। तो आपको ध्यान रखना है, आपको कंटेंट्स या दूसरी जितनी भी सेटिंग्स हैं उनको बिल्कुल केयरफुली यूज़ करना है। एग्जैक्ट वाला बिल्कुल सही मेथड है, उसको यूज़ करेंगे तो सही रहेगा, लेकिन फिर भी अगर कोई ऐसा केस आता है कि जिसमें आपको बहुत सारे यूआरएल्स रिमूव करने पड़ रहे हैं और उन सब में कोई ना कोई कॉमन वर्ड आ रहा है, तो आप इसको यूज़ कर सकते हैं। तो इसको मैं क्या करता हूँ, फिर से इसको मैं होम पेज पे Redirect करता हूँ। अब हम इसको क्या करेंगे, ऐड रीडायरेक्शन करेंगे और हम इसको टेस्ट करते हैं रिफ्रेश करके। तो ये देखिए होम पेज पे जा रहा है, ठीक है। तो अब हमारा ये वाला भी क्लियर हो गया। अब यहाँ लिखा हुआ आ रहा है कंटेन्स, ठीक है। अब हम इसको क्या कर देते हैं, एक बार रिमूव कर देते हैं ताकि नेक्स्ट सेटिंग भी हम इसके अंदर चेक कर लें। और इसको एक बार मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। देखिए अभी रिफ्रेश करने पे भी Redirect नहीं हो रहा क्योंकि हमने रीडायरेक्शन रिमूव कर दिया है। अच्छा, तो नेक्स्ट, अब हम नेक्स्ट जो इसका टाइप है वो क्या है, स्टार्ट्स विद, ठीक है। तो अब हम इसको कवर करते हैं। स्टार्ट विद का मतलब है जैसे ये आपका यूआरएल है, ये किससे स्टार्ट हो रहा है, दिस वर्ड से स्टार्ट हो रहा है। अगर आपके पास कुछ ऐसे यूआरएल्स हैं जो किसी पर्टिकुलर वर्ड से शुरू हो रहे हैं और आप उन सब यूआरएल्स को क्या है Redirect करना चाह रहे हैं, तो वहाँ पर आपको क्या यूज़ करना पड़ेगा, स्टार्ट्स विद। तो मान लीजिए यहाँ पर दिस वर्ड लिखा हुआ है, तो इसको मैं यूज़ करूँगा, तो वर्ड क्या है हमारा, दिस, ठीक है। और यहाँ पर क्या आ रहा है, स्टार्ट्स विद, ठीक है। और Redirect इसको हमने कहाँ करना है, इसको हमने होम पेज पे करना है और ऐड रीडायरेक्शन कर देना है, ठीक है। तो ये हमने Redirect कर दिया। यहाँ पे देखिए लिखा आ रहा है स्टार्ट्स विद। तो अब हम क्या करते हैं, अब हम उस पेज को रिफ़्रेश करके एक बार चेक कर लेते हैं। रिफ़्रेश किया, होम पेज पे जा रहा है, ठीक है। तो तीन हमारे कवर हो चुके हैं। एक बार मैं इसको फिर से ट्रैश में डाल देता हूँ ताकि हम इसको एक बार मैं रिफ़्रेश करके भी दिखा देता हूँ आपको।
ठीक है, ये हो गया। नेक्स्ट क्या है हमारा, एंड विद। तो एंड विद में क्लियर है, नाम से ही क्लियर है आपका जिस वर्ड जिस या नंबर पे वो एंड हो रहा है उसको अगर आप यूज़ करना चाहते हैं। मान लीजिए बहुत सारे यूआरएल्स हैं जिसमें एक पर्टिकुलर वर्ड पे वो एंड हो रहा है, तो उसके लिए भी आप आप क्या यूज़ कर सकते हैं, एंड विद। तो यहाँ पर टू आ रहा था, तो अब हम इसमें क्या यूज़ करेंगे, जब हम न्यू पे क्लिक करेंगे तो यहाँ टू क्लिक करेंगे और यहाँ पर क्या करेंगे, Ends With करेंगे और इसको क्या करेंगे, होम पेज पे Redirect करेंगे और ऐड Redirection कर देंगे। ठीक है, तो ये ऐड हो गया, Ends With लिखा आ रहा है साथ में, इसको हम चेक कर लेते हैं। इस पेज को रिफ्रेश करेंगे तो ये होम पेज पे Redirect हो गया। ठीक है, तो तीन कवर हो चुके हैं। नेक्स्ट जो टाइप है वो है आपका रेजेक्स। इसका मतलब होता है रेगुलर एक्सप्रेशन। अब ये जो है वो बिल्कुल ध्यान से यूज़ करने वाला है। ऊपर वाले दो तीन में गलती हुई तो चल सकता है, मतलब ज़्यादा यूआरएल इफेक्टेड नहीं होंगे, लेकिन इसमें अगर गलती हुई तो सारे के सारे यूआरएल कहीं और Redirect हो सकते हैं। तो इसको बहुत ही केयरफुली यूज़ करना है। तो मैं आपको बताता हूँ पहले ये होता क्या है। रेगुलर एक्सप्रेशन, मान लीजिए मेरे पास एक 404 पेज है जिसका ये यूआरएल है, मेंटेनेंस लिखा हुआ है। ठीक है, अब अगर मैं इस एक्सप्रेशन को यूज़ करता हूँ तो ये जितने भी यूआरएल एम से शुरू हो रहे हैं और ई से एंड हो रहे हैं वो सारे के सारे Redirect हो जाएंगे जहाँ पे मैं Redirect करूँगा। अब इस रेगुलर एक्सप्रेशन को हमने यूज़ करना है। ठीक है, ठीक है, अभी हम इसमें क्या यूज़ करेंगे, रेजेक्स। और पेज की जिसकी मैं बात कर रहा हूँ वो पेज क्या है हमारा, ये हमारा पेज है। तो अभी देखिए ये 404 आ रहा है यहाँ पे, है ना। अब हमें इसको उस एक्सप्रेशन का यूज़ करके Redirect करना है। तो ये हमारा पेज हो गया, इसको हमने चेक कर लिया। अब हम जाते हैं वापस और इसको हमने Redirect कहाँ करना है, होम पेज पे। ठीक है, आप एक बार फिर से देख लीजिए, 404 आ रहा है। अब हम क्या करने वाले हैं, ऐड Redirection यूज़ करने वाले हैं। तो ये हमने ऐड कर दिया। अब हम इस पेज को रिफ़्रेश करते हैं तो ये भी होम पेज पे Redirect हो गया। ठीक है जी, अब इसमें इस एक्सप्रेशन को अगर आपने चेक करना है कि ये सही है या नहीं है, मतलब कहाँ पे वो काम कैसे कर रहा है वो अलग बात है, लेकिन उसका सिंटेक्स सही है या नहीं है वो चेक करना हो तो ये एक वेबसाइट है, इस पर आप जाकर चेक कर सकते हैं। ये मैं आपको दिखा देता हूँ कैसे काम करती है। ठीक है, ये जो वेबसाइट है इस पे जाएंगे और इस एक्सप्रेशन को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर मैं इसको ऐड करता हूँ। तो ये मैंने ऐड कर दिया, अभी कोई इसमें इशू नहीं है। अगर इसमें एरर होती तो यहाँ पर एरर दिखा देता, ठीक है। लेकिन ये मैंने जनरेट कहाँ से किया, अब ये एक क्वेश्चन है। मुझे मेरे मैं कोडिंग नहीं करता हूँ तो मुझे नहीं पता है कि किस तरह का सिंटेक्स रेगुलर एक्सप्रेशन में यूज़ कर सकते हैं या यहाँ पर किस तरह का सिंटेक्स यूज़ होगा। तो मैंने क्या किया, मैंने चैट जीपीटी या जेमिनी में से कोई एआई टूल का यूज़ किया और उसको बोला कि मैं एम से शुरू होने वाले और ई से एंड होने वाले जो यूआरएल्स हैं उनको रिमूव करना चाहता हूँ, मुझे इसका रेगुलर एक्सप्रेशन का कोड दे दो। तो उन्होंने मुझे ये जनरेट करके दे दिया, ठीक है। आप भी इसी तरह से किसी भी एआई टूल की हेल्प से वो कोड जनरेट करवा सकते हैं। अपने आप से कुछ भी मत लिखिएगा और उसको फिर एक बार चेक भी कर सकते हैं यहाँ पर आकर, ठीक है। तो इस तरह से हमने क्या किया, हमने सारे के सारे जितने भी इसके अंदर ऑप्शंस थे वो सारे कवर कर लिए। तो इनको ध्यान से करना है, मतलब अगर आपने गलत किया तो सारे यूआरएल कहीं भी Redirect हो सकते हैं। अब इसके बाद अगर आपका कोई यूआरएल आपके ऐसे हैं जो आपने अपर केस लेटर में लिखे हुए हैं या किसी और फॉर्मेट में लिखे हैं, बट आप चाह रहे हैं कि वो केस को कंसीडर ना करें, मान लीजिए टी बड़ा है, एच बड़ा है, उसको कंसीडर ना करें, उसको स्मॉल में ही माने, तो यहाँ पर आप इग्नोर केस को चेक कर देंगे। वैसे जितने भी यूआरएल वर्डप्रेस में बनते हैं वो सारे स्मॉल केस में ही बनते हैं, तो कोई ऐसा इशू नहीं है। लेकिन फिर भी अगर कोई और यूज़ कर रहे हैं, कोई अगर आ रहा है ऐसा जिसमें बड़ा है, तो वो आप इसको सेलेक्ट करके उसको हटा सकते हैं, मतलब उन सबको वो स्मॉल केस में ही कंसीडर करेगा।
अब ऐड अनदर का मतलब क्या है, मान लीजिए दो यूआरएल हैं, दोनों ही 404 हैं और दोनों को मैं एक पर्टिकुलर जगह पे भेजना चाह रहा हूँ। जैसे मैंने पिछले केस में क्या किया,
मेंटेनेंस वाले को भी होम पेज पे भेज दिया और दूसरे को भी भेज दिया, तो उन दोनों को मैं एक ही उसमें ऐड करके भी कर सकता था। तो अगर आपको ऐसा कुछ करना है तो आप यहाँ पर ऐड अनदर करके जितने भी यूआरएल हैं उसको अगर एक ही डेस्टिनेशन पे भेजना है तो इस ऐड मोर अनदर का जो यूज़ कर सकते हैं। अब है नेक्स्ट है डेस्टिनेशन यूआरएल। डेस्टिनेशन यूआरएल में आप अपनी वेबसाइट का कोई पेज भी डाल सकते हैं और दूसरी किसी वेबसाइट का यूआरएल भी एंटर कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पूरा का पूरा यूआरएल एंटर करना है, आपको एच टी टी पी एस के साथ ही एंटर करना है। जबकि ऊपर वाले केसेस में क्या था, हमने सिर्फ जो स्लैश के बाद का जो ऑप्शन था वो सभी यूज़ किए थे, जो वर्ड्स थे, है ना। लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं करना है। डेस्टिनेशन यूआरएल में आप क्या करेंगे, पूरा का पूरा कंप्लीट यूआरएल एंटर करेंगे। अब इसके बाद है Redirection के टाइप्स, इनको हम देख लेते हैं ये क्या है। देखिए तीन तरह के Redirection हैं मेनली इसके अंदर जो बताए गए हैं, इसके अलावा भी होते हैं एक तो, बट वो हमें नहीं करनी है। 301 redirect का क्या मतलब है? इसका मतलब है हम गूगल को बता रहे हैं कि ये पेज परमानेंटली मूव हो चुका है, अब दोबारा से वो पेज नहीं आने वाला, हमने उसको क्या कर दिया, रिमूव ही कर दिया बिल्कुल, ठीक है, डिलीट कर दिया, हटा दिया। तो अगर ऐसा कोई है तो उसके अंदर आपको क्या सेलेक्ट करना है, 301 सेलेक्ट करना है, ठीक है।
302 का मतलब है कि यूआरएल जो है वो रिमूव परमानेंटली नहीं हुआ है, हम बाद में फिर से वापस आकर उस यूआरएल पे जा सकते हैं, ठीक है। 307 भी जो है वो 302 की तरह से ही काम करता है, बट इसको हम क्या है इमरजेंसी Redirect की तरह से यूज़ करते हैं when a primary server is down, अगर कोई सर्वर प्राइमरी डाउन हो जाता है तो मेनली आप 301 और 302 को यूज़ करें। ज़्यादातर जो लोग हैं Redirection में इन दो का ही यूज़ करते हैं। 307 भी है बट ये दो ही यूज़ होते हैं। मैं आपको दिखा देता हूँ सेटिंग के अंदर। तो या तो आप इन तीनों में से कुछ सेलेक्ट करेंगे या फिर आप ये दोनों ऑप्शन में से कुछ सेलेक्ट करेंगे। अब ये मेंटेनेंस कोड है, इनको कब यूज़ करते हैं? तो इनको हम तब यूज़ करते हैं जब हमारा जिस यूआरएल पे हमने Redirect करना है वो यूआरएल रेडी ना हो। मान लीजिए आपका वो यूआरएल आपने तैयार नहीं किया है, ठीक है, आपको नहीं पता कहाँ Redirect करना है, तो उन केसेस में आप इसका यूज़ कर सकते हैं। अब इसके अंदर भी दो कोड हैं। 401 का मतलब है कि अगर आपने वो कंटेंट डिलीट कर दिया है, अगर वो कंटेंट डिलीटेड है तो आप किसका यूज़ करेंगे, 410 का। अगर आपका वो कंटेंट किसी लीगल रीज़न की वजह से आपने उसको हटाया है तो आप 451 कोड का भी यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आपको ये भी समझ में आ गया होगा। अब हम आगे की सेटिंग्स देख लेते हैं इसके अंदर। उसके बाद है एक्टिवेट और डीएक्टिवेट। उसके बाद क्या कर देंगे आप, ऐड Redirection पे क्लिक कर देंगे। तो आई होप आपको Redirection की पूरी सेटिंग जो है वो समझ में आ गई होगी। अगर कोई डाउट है तो आप नीचे कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं आपके पूरे क्वेश्चंस के आंसर देने की कोशिश करूंगा। और आपसे मिलते हैं अगले वीडियो में।